मिनर्वा शिक्षन संस्थान घुमार्वी के च्वात्र रही विशाल ठाकुर का चयन उत्तर प्रदेश नाइक सेवा में बतौर सिवल जच बनने के बाद मिनर्वा शिक्षन संस्थान पहुँचे मिनर्वा संस्थान से शिक्षा उत्यन कर वुलंदिया हासिल करने बाले दो सगे भाईयों वह उनके अभी भावकों के लिए साधे समहरों का आयूचन किया गया मिनर्वा संस्थान पहरा मंगलवार को शिक्षक दिवस के मौकी पर विशाल ठाकुर व परिजन को आमंत्रित किया गया था विशाल ठाकुर ने कहा कि मैं शिक्षक दिवस तर अपने सभी गुरुजनों का आभार प्रकट करना चाहता हूँ जिनकी बदौलत मैं आज इस मुकाम तक महुचवा हूँ शिक्षक मुमबत्ती की तरह होता है जो स्वैम को जला कर दूसरों को प्रकाश देता है इससे पहले भी इसी शिक्षन संसान के चात्र रहे उनके छोटे भाई विकास ठाकुर इसी वश मध्य प्रदेश नाइक सेवा में बतौर सिविल जर्ज एवा जुडिशियल मैजिस् अज का ये दिन हमारे लिए बहुत गौरोपुरून दिन है कि आज हमारे दो स्ट्रेंट्स विशाल ठाकुर एंड विकास ठाकुर जो है वो आज हमारे बीच में आज हमें गुरुद दक्षना देने के लिए यहां आये हैं तो ये दोनों बच्चे हमारे शिविल जज के ल एड़ रएट हूए हैं तो इन दोनों बच्चो और इनके पेरेंट्स को बहुत बहुत बदाईी कि इनकी ये मेहनत आज रंग लाई है ये हमारे पास नाइ्ज क्लास से लेके पलस टू क्लास तक हमारे पास पड़े हैं और हमारे बोस्ट्रल में भी दोनों प्रुद ये इस उपलब्धी को ये और उपर तक लेके जाएंगे और हमारे इस स्कूल का, इस इलाके का और पुरे हिमाचल का नाम अपने इस जुडिशियल एरिया में रौशन करेंगे और अपनी उपलब्धी को अपने देश के लिए निचावर करेंगे इसके लिए मैं इसके लिए मैं मेरी नाइन से प्रश्टू की पढ़ाई निर्वा सिनियर्स के इंडर स्कूल गुमारवीं से हुई है और मैं 2014 बैच का स्टूडेंट हूँ यह हमारे लिए बहुत इस्वभाग्य की बात है कि आज टीचर स्टेक के दिन हमें स्कूल आने का मौका मिला और गुरु दक्षिना के तौर पे हम दोनों भाईयों ने अपने टीचर्स को सिविल जर्ज की पोस्ट मिली है उसके लिए उनके लिए उनका दन्यवाद करते हैं और मैं आभी सभी एक्सपिरेंट्स और स्टूडेंट्स को यही कहना चाहूँगा कि अगर वो कड़ी मेहनत करें और अपने पे ब्रोसा रखें और अपने रिसूर्स का दूरूप योग ना करें तो जल्द ही वो बहुत बड़ा मुकाम लेके अपने में स्कूल का नाम रो अपनी वारे बक्यों को मुटवल किया अपने यादें ने में रे ता हुआ विश्दा खाकूटी को आमकरीद करता हूं वाएं और स्कूल सहलेक्टारब अपनी यादें इहाँ सांजा करें साथ में हमारे बड़ों को मुटवट कर रेंज्साल यावल क्श्वार्क 13 मेरे लिए कितना गरव पूर्ण था, मैंने बड़े गरव से कहा कि बिलकुल हमारे पास पड़े ये प्लस्तु तर और हमारे पास ही पड़े हैं और हमारे पास और मैंने ये भी कहा थेंक्यू रुशाल फाकुर जी हमारे लिए बड़े गर्व की बात है एक छोटा सा छोटी सी छोटा सा मुमेंट मैं अभी अभी उसको फीट करके आ रहा हूँ अपने गाउं में मैं आज बहुत सारे फंसल हैं सभी गाउं में हैं लगपच तो गाउं में बहुत सारे लोग गाउं के इकठा होते हैं और उस फंसल के लिए जो काम होता है उसको करते हैं सबको पता है तो हमारे लाइफ टेम्स टीवी के लिए गुमार्वी से निरच शर्मा क्योवाई पर उ तूम ऋड़कार प्ला होनुआ bonito तो